हेलो एवरिवन तो आज मारे पास है बज्जास का ओटीजी जो की है 16 लिटर का उसमें काफी सारे साइज आते हैं जैसे कि 10 लिटर 16 लिटर 22 28 35 45 इतना बज्जास में साइज आता है में जो की एक लांग वेरेटी है और इसमें और ब्रांड यह मर्फी इचास जो की उसमें साइज आता है 16 18 28 and 36 40 and 60 इतने उसमें भी साइज आते काफी सारे साइज आता इस दोनों ब्रांड में दोनों ब्रांड का सर्विस संटर रेकी है बजाज एलेक्रिकल लिमिटेड एंड इसके कॉलेटी कंटेंड के बारे में पूरा बात करेंगे इसमें कौनसा यह मॉडल है और कैसे यह वर्क करता है और आपको यह रिजना साहिए या नहीं वह पूरा डिटिल में बताएंगे तो वीडियो शुरू करने से फिले मेरा नाम है श्रवन और आप लेकर है टेक्नो से देश सकते हैं यह बजाज का ओडिजी है और इसका मिल जाती है पूरी स्टैनल इसल के बाड़ी और जो आगे मिल जाती है ब्लैक कलर का कॉंबिनेशन वह की है ने इसमें मिल जाती है वारंटी और इसका मॉडल है बजाज मेस्टी 1603 टी एसस जो की ओवन टोस्टर ग्रि कि बल्ट क्लास फीचर्स मिल जाते है पर्फामेंस प्लस तर्मस्टेट मॉडल रो कुछ फीचर्स दिया है ओपन करके पूरा बन बता देंगे और इसमें यह जो मॉडल नंबर वाटेज 1200 है 16 लिटर कैपासिटी है आज का MRP 5690 आपको कितने में मिल जाना साहिए वह भी प्र प्रियूम सर्विस्ट अंडर वारंटी में 2 यस में मिल जाती है तो सलिए कदे पहले इंशा अंबॉक्सिं जल्दी से देख सकते आप यह है ओटी जी बजास का 16 लिटर्स एंड हमारे को उसके साथ में मिला है एक स्यार स्क्रीजर्स एंड उसके साथ में एक ट्रे एंड ज onu ह müssen जो गेड़ा है जो पिसमें स्क्रीट उसमा मडल नबर का डिक्रस एंड कैसे कैसे यूज़ करते है पूरा डिटल में दिया होई हिंदी में और इंग्लिस पहले और रचिपी बूक प्याए एंड उसके साथ में एक और मिला है ग्रिल रैक जो इसड़े करने के लिए हं तो यह जो पूरा प्रोसेश मिला है और नीचे की तरफ से दो कोईल मिल जाती है और उसके ऊपर की तरफ भी दो कोईल मिल जाती है और इसमें बाकी इतने पी ज्यात वगर नहीं है यह कंवेंशन मॉडल नहीं है क्योंकि स्मॉल साइज है 16L जो इसका मॉडल नोमर आजाता है और अभी करेंगे फीचर की बात तो सबसे उपर है टेमपरेजर जो की जीरो से स्टार्ट होता है मैक्सिमम आजाता है इसका 250 सेल्सियर्स टेमपरेजर है और आपको रेगुलर 100 या 150 में करना है और उसके बाद में आता आता है स्लेक्टर तो स्लेक्टर ऑप्शन यह है कि स्लेक्टर की एक तो आ जाता है दिख लिए आफ एंड यह उपर की तरफ में लाइन लिखा है यानि कि अगर आपको उपल का कोईल सिर्फ एटिंग करना है तो ही आप इसमें और रखना है अगर आपको नीचे का कोईल और रखना है तो इसको नीचे का उप्शन दिया हुआ है अगर आपको दोनों साइड साथ में कोईल और रखना है तो आप यह उप्शन सूस करना है तो बाकि अधरवाजी तो आफ ही फंक्शन एंड लास्ट में मिल जाता है एक टाइमर बटन जो की जीरो से स्टार्ट होता है एंड 60 मिनट तक का टाइमर है एंड आटमेटिक यह जीरो होते ही इस तरह का साउंड करेगा बेल की तरह एंड नीशे दे रही है पावल इंडिकेटर तो यह था बजास एंड उसका ग्लास डोर है आप पावल नंग प्रण ग्लास है एंड इसका एंडल का फिंशिंग स्टैंड लेका इच्छा कॉलिटी है और फॉपर का तरप में दिया हूए बॉडी स्टैंड बॉडी साइड में पुरा फॉल ला एं एर इंडिकेटर टाइप एंड उसके पीछे साइड में दिया वो है 5M's का जो की regular plug point में आप लगा सकते हैं तो काफी अच्छा product है अगर आपको इसको buy करना है तो वे best buy link description में दे दूँगा मुझे तो काफी फसंद आया यह इसका quality वगरा तो सली आज के वीडियो में इतना ही मैंने आपको वीडियो में पूरा डीटेल्स में बता दिया है क्या क्या quality उसमें मिले और इतना product उसके साथ मिल रहा है और कैसा quality है बहुत ही चाहिए यह आप भाई कर सकते हैं मैं ओपनली बोल रहा हूं और इसका अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिए सेर कर दिए कॉमेंट कर दिए साथ ही सैनल को या सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आज के वीडियो संबस इतना ही तो जय हिन जय बारत झाल